इस खबर के प्रस्तुत करता है एस्ट्रॉन यूनिसेक्स सैलून, कचहरी रोड अजमेर। सैलून जो आपको देता है स्टाइल।
नमस्कार, मैं sushil pal और MTTV इंडिया पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज स्मार्ट सिटी अजमेर की ट्रैफिक व्यवस्था के जो बदलाव होने वाला है उसके ऊपर हम कुछ खबर आपको बताने वाले हैं। बेहद महत्वपूर्ण खबर है। शहर में जब भी आप निकलते हैं तो आपको यातायात का सामना करना पड़ता है, लेकिन उसके अंदर कहीं ना कहीं कुछ जिम्मेदारियां जो आम नागरिक की है, शहर की है, वो कहीं ना कहीं भूल जाते हैं। लेकिन फिर भी अजमेर की यातायात पुलिस एक कोशिश कर रही है कि कुछ जो बाहर से ज़ायरीन हमारे यहाँ आते हैं उसके साथ साथ जो शहरवासियों को दुविधा होती है उसका समाधान निकाला जाए। इसीलिए 27 तारीख से एक नई व्यवस्था शहर को मिलने वाली है। नई व्यवस्था पर बात करने के लिए हमारे साथ ट्रैफिक इंस्पेक्टर sunita gurjar हैं इस वक्त, और उन्हीं से जान लेते हैं कि आखिर नई व्यवस्था क्या लागू होने वाली है। मैम, क्या है 27 तारीख से क्या नई व्यवस्था अजमेर को मिलने वाली है?
27 तारीख से जो नई व्यवस्था मिलने वाली है उसको लेकर के पिछले लगभग महीने भर से हमारे प्रयास जारी हैं। श्रीमान एसपी साहब के निर्देशानुसार सीओ नॉर्थ मैम कोतवाल साहब और हमने जाकर के एक एक गलियों का जायजा लिया। वहाँ के जो व्यावसायिक हैं लोग हैं उनसे मिले, जो प्राइवेट लोग हैं उनसे मिले कि किस तरह से इस व्यवस्था को चलाया जाए ताकि किसी का विरोध सामने नहीं आए। और उसके तहत ही आ, कल श्रीमान एसपी साहब ने मौके पर आकर के उस व्यवस्था व्यवस्था का जायजा लिया और निर्देश दिए गए कि जो व्यवस्था हम लागू कर रहे हैं उसको कल से लागू कर दिया जाए। इसके तहत हमने ये व्यवस्था की है कि कोई भी व्हीकल गांधी भवन या रेलवे स्टेशन की तरफ से आते हैं वो चूड़ी बाज़ार से प्रवेश करके नया बाज़ार चौपट, पुरानी मंडी, दरगाह की तरफ जा सकते हैं, जिसमें थ्री व्हीलर, फोर व्हीलर दोनों शामिल है। लेकिन चूड़ी बाज़ार से वापस निकल नहीं सकते, ये एक तरफा रहेगा। दूसरा जो हमने चेंज किया है वो चेंज ये किया है कि सोनी जी की नसियाँ और आगरा गेट है, वहाँ से कोई भी तिपहिया या चौपहिया वाहन अंदर की तरफ प्रवेश नहीं कर सकते, बाहर निकल सकते हैं। और जो अपने एक सामना जो रास्ता हमारा है कोतवाली के सामने से अल्टरनेट, उसको फ़िलहाल हमने दोनों तरफ के लिए खुला रखा है। यहाँ से वाहन प्रवेश अंदर चौपड़ की तरफ कर सकते हैं और चौपड़ की तरफ से बाहर जा भी सकते हैं। इसको अभी फ़िलहाल हमने स्थगित किया है, दोनों तरफ का रखा है। फिर दूसरा जो हमने चेंज किया वो है नया बाजार चौपड़ से लेकर के धान मंडी, जिसमें थ्री व्हीलर्स ऑटो ज़्यादा चलते हैं, फोर व्हीलर्स भी कुछ व्यापारियों की खुद की व्हीकल से वो चलते हैं। तो उसमें हमने जो चेंज किया है वो अपने नया बाजार चौपड़ से लेकर के धान मंडी तक एक तरफा यातायात रहेगा। यहाँ से थ्री व्हीलर्स जा कर के धान मंडी जा सकते हैं, लेकिन वापस आने वाले व्हीकल धान मंडी से कड़क्का चौक होते हुए पुनः नया बाजार चौपट नहीं आकर के पट्टी कटला से गणेश मंदिर के सामने से सोनी जी की नसिया से निकल सकते हैं। पट्टी कटला में जो चेंज किया है वो है एक तरफा यातायात रहेगा, कड़क्का चौक से पट्टी कटला, पट्टी कटला से कोई भी थ्री व्हीलर या फोर व्हीलर वो अपने वापस कड़क्का चौक की तरफ नहीं जा पाएगा। इसके साथ साथ हमने जो खजाना गली है, जहाँ पर बहुत ही रास्ता बहुत संकरा है, वहाँ संकरा रास्ता होने की वजह से चूँकि टू व्हीलर भी चलते हैं तो आपस में रास्ता नहीं रहता है पैदल चलने वालों के लिए, उस स्थिति को देखते हुए वहाँ के जो बिजनेसमैन हैं और वहाँ के जो नागरिकगण हैं जिनके आवासीय मकान हैं, उन दोनों की मीटिंग करके सहमति से जो निर्णय लिया है वो निर्णय लिया है कि दोनों तरफ मेडिकल, महेश मेडिकल के सामने जो गली एंट्रेंस होती है नला बाजार की तरफ से, वहाँ पर और जो घी मंडी है वहाँ पर दोनों तरफ पिलर्स लगाए जाएंगे ताकि थ्री व्हीलर एंट्री नहीं करे। वो पिलर से वो मूवेबल होंगे और विशेष परिस्थितियों में उनको हटा लिया जाएगा, जैसे स्कूल का टाइम है या कोई आपके बीमार पेशेंट है, वृद्धजन है, उस मूवेबल होंगे ताकि कोई प्रॉब्लम नहीं हो। बाकी अन्य परिस्थितियों में वो लगे रहेंगे ताकि वहाँ पर यातायात जाम ना हो।
क्या इस व्यवस्था से टू व्हीलर को भी टू व्हीलर अलाउड हैं या उनके लिए भी ये व्यवस्था है नहीं?
टू व्हीलर्स के लिए अभी कुछ नहीं, टू व्हीलर्स के लिए दोनों तरफा सभी तरह का यातायात अभी खुला रहेगा। टू व्हीलर्स के लिए फिलहाल हमने कोई पाबंदी नहीं की है, ये एक ओनली थ्री व्हीलर्स और फोर व्हीलर के लिए किया गया है। और इस व्यवस्था को भी हमने अभी ये तय किया है कि सात या दस दिन के लिए चलाकर देखते हैं। इस व्यवस्था में अगर हमें कोई बदलाव करना पड़ा, किसी को परेशानी होती है, तो बिल्कुल इसमें बदलाव करने के लिए हम तैयार हैं। उनके जो भी अगर लोगों की कोई प्रॉब्लम होगी और जायज़ होगी तो उसके अकॉर्डिंग उसको देख करके उसको चेंज किया जा सकता है।
इस व्यवस्था, अगर ये व्यवस्था पूरी तरीके से सही रही तो क्या शहर के जो बाकी के इलाके हैं जहाँ ट्रैफिक इस समय ज़्यादा दिखाई देता है, वहाँ पर भी ये व्यवस्था लागू की जा सकती है?
बिल्कुल, अगर ये व्यवस्था सही रहती है तो हमारे अजमेर शहर के, चूँकि अजमेर हमारी तीर्थ नगरी है, बाहर का व्यक्ति यहाँ आता है, हम नहीं चाहते, मैं नागरिकों से भी अनुरोध करती हूँ कि यहाँ का व्यक्ति गलत इंप्रेशन हमारे लिए लेके जाए। तो अगर ये व्यवस्था हमारे लिए सफल होती है तो हम चाहते हैं कि दूसरे एरिया भी है, जैसे डिग्गी चौक है, पड़ाव है, उनके लिए भी ऐसा कोई एक बार लोगों से मिल करके उनके सहयोग से ऐसी कोई व्यवस्था होती है तो वो लागू करने का प्रयास करेंगे।
तो बिल्कुल अजमेर आने वाले ज़ायरीनों के लिए ये जो सुविधा नई यातायात पुलिस की कोशिश है कि नई व्यवस्था शहर को दी जाए और स्मार्ट सिटी अजमेर में आने वाले जो ज़ायरीन हैं, जो मेहमान हैं और अजमेर वासी है, उन्हें एक नई सुविधा मिल सके। कैमरा पर्सन राजवीर के साथ sushil pal, MTTV India, Ajmer.